हालो अरिवन खामागे ने वेल्कम टू दू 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 पॉसिबल है हम इंसानों को तो यह लगता है कि सिर्फ इस धर्ती पर हम ही वास करते हैं लेकिन एक्चुली ऐसा नहीं है हमारे साथ ही यहां पर रहती है अलग-अलग तरह के एंटिटी जिनम से कुछ तो बिल्कुल शान्त है और वो छुपी हुई रहती है एक रास की तरह दबी हुई रहती है लेकिन कुछ एंटिटी ऐसी होती है जो सिर्फ मौका देखती है किसी भी इंसान से इंट्राक्ट करने का और उसे अपना शिकार बनाने का यह आज की इस कहानी में आपको बताने को एक एसी एंटिटी के बारे में जिसने पूरे गाउं को हिला के रख दिया और यह बनी उस गाउं की कई मौतों का करण यह कहानी मरसा शेयर की अतुल ने और उनके खुद के साथ हुआ रहे हैं त्व एकर आप हमें support नहीं करेंगे तो हम algorithm में उपर नहीं आपाएंगे और हम grow नहीं कर पाएंगे सबस्क्राइब क्योंकि आपका subscription ही हमरा motivation है और हम आप लोह के लिए amazing stories और बहुत सारा नया content लेकर आते रहेगे तो चैनल को सबस्क्राइब ज़रूरू करें और शीए कि साथ सथ अगर आपके पास भी ऐसे कोई real super natural experience है तो आप हमसे हमरी इन दी गई ideas पर share कर सकते हैं तो फिर इस whatsapp नंबर पर भी आप हमसे अपनी stories को voice note form में या फिर written form के अंदर share कर सकते हैं तो अतुल बिहार के कटियार जिले के पास में गाउं का रहने वाला बच्चा था 13 साल के उमरी में उसके साथ कुछ ऐसा हुआ जिसे वो आज तक जिन्दगी वर भूला नहीं पाया है अतुल अपनी पढ़ाई के लिए अपने नानी के घर पे रहता था उसकी नानी का घर भी कटियार जिले में ही था लेकिर उनका घर शेहर के थोड़ा close था जबकि इनका जो खुद का गाउं था वो थोड़ा दूर था इनके फादर की जो जॉब थी उसमें लगातार उनको अलग-अलग शेहरों में मूव करते रहना होता था हर तीन-चार महीने में उनका ट्रांसफर हो जाता था और बार-बार स्कूल बदलने की वज़े से अतुल की पढ़ाई खराब ना हो इसलिए वो लोगों ने क्या कि कि अतुल को उसकी नानी के घर पे रखा इसकी मदर और फादर क्योंकि इसकी मदर उसकी फादर का भी ध्यान रखना होता था वो लोग मूव करते रहते हैं थे हर तीन-चार में उनकी जगए चेंज होती थी अपने बेटे से मिलने के लिए वो यहां पे आया करते थे और अतुल अपनी पढ़ाई अपनी नानी के घर पे रहकर कर रहा था इसके नानी के घर में इसकी नानी थी इसके मामा थे जिनका नाम आलोक था उनकी बीवी जिसका नाम था सुशीला और इसकी दो cousin sister थी, इनका नाम था रिद्धी और सिध्धी अतुल के मामा के अपना कोई बेटा नहीं था इसलिए वो अतुल को ही अपना बेटा समझते थे और उसके मामा, उसकी मामी वो सब उसको अपने बेटे की तरह रखा कर दे थे अतुल दिखने में भी बहुत सुन्दर था और उसे सभी लोग बहुत प्यार करते थे चाहे वो उसकी नानी हो, चाहे वो उसके मामा हो उसकी cousin sister हो या फिर उसकी मामी हो लेकिन अतुल के साथ आगे चलकर कुछ ऐसा हुआ जिसकी कल्पना कभी अतुल ने सपने में भी नहीं की होगी सर्दियों के समय की बात है एक दिन ये सभी लोग घर बें सारे सदस्ये बैठे होए थे अतुल, उसके माव, मामी, नानी और दोनों उसकी बहने और ये सब लोग अलाव पे हाथ सेक रहे थे चलते बात चली, तो सुशिला मामी बोलती है कि अतुल, कल तुम मेरे साथ मेरे माई के चलोगे क्योंकि मुझे हमापे कुछ काम है वहाँ पे तुम मेरे साथ चलोगे दो-तीन दिन हम लोग रुप कर वहाँ से आ जाएंगे तो जैसी वहाँ जाने के बाद तो इसके जो दोनों बहने थी रिद्धित सिद्धी वह भी बहुत excited हो गई कि हम भी नानी के घर चलेंगे तो सुशिला मामी बोलती है कि नहीं नहीं बेटा अगर तुम दोनों भी चले गए तो हम पर दादी का खयाल कौन रखेगा मैं और अतुल भी है दोनों जाकर आजाएंगे जब हम लोग वापस आजाएं तो फिर तुम नानी के घर पे चले जाना अचली अतुल पहले भी इन लोग के साथ सुशिला मामी के माई के गया हुआ है सुशील अमामी की मंठी को जिनका नाम उशा था उन्हें व नानी ही बोला करता था और वहाँ पर भी पहुंचने के बाद अतुल को बहुत प्यार मिलता था वो लोग भी उसको अपने असली नातिन की तरह ही प्यार करते थे जैसे वो बाकी अपनी दोनों नातिनों को प्यार किया करते थे तो सुशिल मामी की बात सुनकर अतुल भी बहुत एक्साइटेड हो गया उसने का जिए ठीक है मामी मैं आपके साथ जरूर चलूँ अगले दिन अतुल अपनी मामी के साथ उनके माईके पहुँचता है तो आगे भी बहुत जगे थी और पीछी भी बहुत जगे थी आगे पूरा बरामदा था उसके बाद इनका घर घर के अंदर कमरे बने हुए थे उनी कमरों के बाद एक छोटी सी किचन अन्य बना रखी तो किचन की जस्ट बाद एक किवाड लगा हुआ था लकडी का ध्यान दे यहां पर गेट नहीं है यह किवाड है किवाड में क्या होता है इस लकडी की फंटे फसे वे होते हैं चार फंटे ऐसे दो तीन फंटे ऐसे और उनका चुटाटा गैप होता जिससे आप आशानी से अगर आँख लाके देखो तो बहार क्या चल रहा है आप बहुत क्लियरली देख सकते हो इस घर के पीछे की साइड भी खाली जगे थी और उस खाली जगे में एक छूटा सा कुवा बना हुआ था अतुल जब वहाँ पहुंचा तो सभी लोगों से मिला उसकी बहुत खातिदर भी हुई अभी एक दो दिन ये उसको गुजरे थे तो अतुल दिन बर महाँ पर खेलता था सर्दियों का समय था आप समझते हैं गाओं के अंदर बहुत जल्दी लोग सो जाते हैं तो जल्दी से खाना ना खिला पिला कर उसको सुला दिया था तो ऐसे एक रात की बात है अतुल सोया हुआ था तब उसकी आँख खुलती है उ बिल्कुल संद्णाटा पसरा हुआ था जींगुर विंगुर बोलते हैं उनकी आवाजे साफ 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 से सुनाई दी रही थी और बिल्कुल घुप अंधेरा था जैसे तैसे करके वह रूम के गेट पर पहुंचा अच्छा अतुल के साथ उसकी नानी मतलब जो उसकी मामी पनी फलंग पर नहीं है क्यों सकता है कि पानी लाशों में चलता हूं इसे पानी पीके आ जाओंगा पानी के LOOK का था ब तर लूटा नसे को पानी पीना हो तो My दिए तो किचन में भी लाइट Kimchi को पानी के पास और लोटा ढूमना शुरू करता है, उसे लोटा मिलता है, और पानी की बाल्टे में जैसे लोटा डालता है, टन से बाल्टी के अवाज आती है, मतलब बाल्टी में पानी नहीं था, बाल्टी खाली थी, उसे लगा कि अब रात के टाइम पर किसी को क्या ही जगा हो पानी के लिए वो उसको रखकर लोटे को वापस और घूमने वाला होता है तब ही उसे दिखता है कि वो जो किवाड था लकडी का उसके पीछे से एक अलग सी रोशनी सी आ रही है जैसे किसी ने अलाव जला रखा उसे लगा शायद नानी उस तरफ बैठी होगी कि वो किवाड के पास है किवाड के अंदर जहांकता है अब जैसे वो जहांकता है कि कोई अजीव सी आकरती उस तरफ से उसको जहांक रही है उसको देखती तो पीछे उरता लड़ खड़ा कर गिरने वाला होता है कि तब ही उसे आकर उसकी नानी संभाल लेती है उसे पूछती है अरे अतुल विटा तुम यहां पर क्या कर रहे हूं उन्हें देखकर वो उन से लिपड़ जाता रोहन लगतर बुलता कि वहां पर कोई है उसकी नानी उसे बड़े प्यार से शांत करवाती है और उसे विश्वास दिलाने के लिए कि कुछ भी नहीं है वो उ उसकी नानी उसे अपने साथ ले जाती है उसे सुलाती है और उसी के बगल में वो भी लेट जाती है एक दो दिन सब कुछ ठीक रहा और फिर आई अगली रात वो रात जिसमें अतुल ने कुछ ऐसा देखा इसने उस तेरा साल के बच्ची की जिन्दगी को हिरा कर रख दिय उसने वो मनजर देखा जिसकी वारे में वो कभी सूच भी नहीं सकता था उस दिन की तरह अतुल को आज भी नींद नहीं आ रही थी वो इदर उदर करवटे बतल रहा था तभी उसे किसी की गुर्राने की आवाज आती कुछ इस तरह जाता है और इदर उदर देखने लगत दूंभी नहीं थी उससे लगता है कि नानी फ्रेश हो ने फिर वाश्रोंग लीए पानी पीने लिए बहार गई हो उसे डला गई कुछ अगरे नानी को काट ना ले तो वह भी अपने कमरे से बहार निकलता है और निकलते निकलते वह जाड़ू उठा लेता है कि एक कुछ वगरा हुआ तो उसको डरा कर वो ज़ाड़ू से भगा पाएगा उसे ये भी लगा कि कहीं वो अकेला ना पड़ जाए मामी को भी साथ में लेटा हूँ तो अगले कमरे में गया और खिड़की से अंदर जहां का तो उसने देखा कि मामी भी अपने पलंग पर नहीं थी मामी और नानी दोनों ही अपने बेट से गायक तो नूचा कि कहीं मामी और नानी दोनों ही फ्रेश होने तो नहीं गई है कि घर में वाश्रूम नहीं था और फ्रेश होने के लिए बाहर ही जाना पड़ता था और उसे लगा कि कहीं उन दोनों के उपर ही वो जानवर हमला ना कर तो उसकी नजर पढ़ती है आज भी उस किवाड के पीछे से वैसी रोश्णी आ रही थी जिसे उस तरफ कोई अलाव जलाकर बैठा हूँ वो बिलकुल दबे पाउं उसकी वाड के पास जाता है और उसकी दरार में से उस तरफ देखता है लेकिन इस पार जो वो देखता है उ सबसे पहले उसकी नानी पर पढ़ती है उसका उसके बाल खुले हुए थे उसके चेहरे पे इतनी मोटी काली बिंदी थी और उसमें कुछ ऐसा सिंदूर सा पूरी मुह के उपर लगा रखा था और वो लगातार मंत्र पढ़े जा रही थी उनके बाल भी पूरी तरह से खु उसकी मामी के पास में खड़े एक जानवर के उपर पढ़ती है वो जानवर नहीं था वो कोई एक अलग सी ही चीज थी वो दिखने में जानवर जैसा था ले उसका चेहरे इनसान जैसा मतलब वो आधा मनुश्य और आधा जानवर था उसकी पूरे शरीर के उपर काले काले बाल थे लेकिन उसकी जो नाक थी वो एक इनसान की तरह थी लेकिन बहुत लंबी नाक थी वो जब गुर्रा रहा था तो गुर्राने के वाद उसी जानवर से आ रही थी और उस पैंप उसके बड़े बड़े दात अतुल को दिखाई दे रहे थे उसका शरीर बिलकुल एक ऐसे से करके कुछ खाये जा रहा था जैसे किसी जानवर के पड़े मास को खीच खीच कर खा रहा हो वो कुछ और सोच पाता तभी उसकी नानी के पास में लेटे हुए बच्चे के उपर बढ़ती है एक बच्चा वहाँ पर लेटा हुए था जिसके पूरे शरीर के उपर उ उस बच्चे के पास जाती हो एक बार में उस बच्चे का सरधर साला कर देती है सब देखते है तिलके मुझे ने कल लेटा है और उसी टाइम पर उसका टॉयलेट अपनी पैंट में निकर जाता है उसने क्या देख ले तो भागता है वहां से दबे पाऊ और शीदा जाकर अ नी कमरे के ँमेरे के अन्दर के पूसरी के आने के अहड़ सुने देखतर और बाद ममी म ममी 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 रुरहा था उसकी हालत देखकर उसकी मामी और नाबहु को बॉस्पिटल लेकर याफिर और ने कर जाते हैं बार डॉक्टर उसको सामने वोई उशा नानी बैटी हुई थी और उसको देखकर मुश्कराती है उनको देखते ही वो घबरा जाता है और वो मुश्कराती कुछ इस तरह से कि अतुल को लगता है कि शायद उन दोनों को पता है कि वो रात को जो कर रहे थे वो करते हुए अतुल ने उनको देख लि वह एक्टिंग करना शुरू करता है कि उसके कुछ भी नहीं पता नहीं क्यों उसको फीवर आ गया है अचा उसके फीवर की बात इसके मामा और नानी को बता दिया गया था तो यह लोग डॉक्टर से बात करके उसको घर लेकर जाते हैं और जब तक यह लोग घर पहुंचते ह टक उसके अलोक और उसके रिएल नानी महां पर पहुंच चुके थे अपनी नानी को देखते हैं बानी अटिया नहीं चीजत नहीं को भूत दो नहीं देख लिया है वे सब सोचकर तो समझा एर ति तभी पूरे गौँं में हल्ला मच्किया कि आउगा बच्च आए बच्च शुशे नानी से वह से फिर से बच्च घायब होगए पतानीNow基本 गजायब के और रहे हैं उन दूनों को देखकर अध्ल घबरा गया वह अपनी नानी को उसने और कसकी पकड़ लिया सब्सक्राइब पता नहीं हमारे गाउं से हर अमावस की रात को एक बच्चा गायब हो रहा है पता नहीं कौन उसा है गुजा है इस गाउं के अंदर उनको देखकर अतुल ने आख बंद गी तो से वापस से वही रात का सीन देखा लिए उसमें बच्चे को उन्होंने काटा था और तीस अप अपने घर के लिए निकल जाते हैं लेकिन शाम हो चुकी थी तो उन्होंने डिसाइड किया और उनकी जो मामी की जो ममी तुने ने कहा कि भाई आप लोग आये हो उनके जमाई जी आया थे आज आस तो रूखके जओ तो रात को खाना वाना खाके अतुल की रियल नानी जो उसकी मम्मी दोनों को इस हालत में देखा और किस तरह से उन्होंने उस बच्चे की बली दी थी अतुल की बात संकर उसकी नानी का जो बहीवियर तो बिल्कुल न्यूट्रल था उनके लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं सब पहले सी पता तो उन्होंने तुने कोई सपना देखा होगे तरह वहम है ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता वैसे कोई नॉर्मल पूजा बगएरा कर रहे होंगे तेरा दिमाग ज़्यादा तेज चल रहा है या तो सीजों को वैसे ही सोच रहाए बेटा ऐसा कुछ नहीं है उसके बाद वो अतुल को सुला देती है, और उसको सुलाने के बाद उसकी नानी रात में उठती है, वो देखती है तो घर में बिल्कुल सन्नाटा पसरा हुआ था, दबे पाउं वो पूरे घर के इंदर चेक करना शुरू करती है, अक्चुली अतुल छोटा बच्चा था, उ और जहां पर अतुल ने उन दोनों को देखा था अतुल की जो रियल नानी थी उनको थोड़ा बहुत तंत्रमंत्र का ग्यान था और कहीं पर अगर थोड़ी बहुत भी नेगटिविटी होती थी तो वो उसको सेंस कर लेती थी और जैसे वो दर पीछे पहुंची वहां का घुमती हैं को माँ कीड़ा कट लेगा अपर पता भी नहीं चलेगा चलिए को पानी देती हूँ और इतना बोलकर वो उन्हें अंदर लेकर जाने लगती है उसके साथ साथ वो अंदर जाती हैं लेकिन वो पीछे घूमकर देखती है तो उन्हें दिखाई देता है कि कुए के ओट में इसे कोई चुपकर बैठा हुआ है और उसका सिर्फ चेहरा दिख रहा है और वहां से दो लाल आँख्यों को चुमकती भी दिखाई थी जाते है पूरे टाइम वो पीछी देख रही थी और लाल आँख्यों उन्हें साफ साथ दिख रही थी अंदर जाकर वो पानी पीती है और चुपचाप जाकर अपने पलंग पर अतुल के साथ लेड़ जाती है सुबह वो उठते हैं और जब उनके जाने का समय होता है तो जो अतुल की रेल नानियों बोलती है कि काम करते हैं अब बार बार तो आना होता नहीं है तो क्योंना हम भी एक दो दिन यहाँ पर रुख जाते हैं उसके बाद ही चलेगे तो इधर जो सुशिला थी उसकी मदर थी उशाओ बोलती कि हाँ आप तो वैसे भी कभी कभी आते हो और दो तिन दिन के बाद तो आप एक काम करना ना सुशिला को साथ में लेके चले जाना आ और वहत टाइम होगे आप लोगो साथ टाइम गुजारे हुए तो इसी बातचीत होती है तो अतुल बोलता कि ठीक है आप लोग रुख जाओ मैं जा रहा हूं तो जब आप लोगों का आने का मन हो मुझे बता देना मैं वापस आप लोगों को लेने आ जाओ अब जो अतु पहुंचकर चीज़ों को वापस एनिलाइज करना शुरू करती है वह यह अब्सर्फ करती है कि घर के फ्रेंट साइड और घर के बैक साइड के एंविर्मेंट में बहुत बड़ा डिफ्रेंस था जहां घर के बाहर बहुत चहल पहल थी घर के पीछे का हिस्सा बिलकुल शा हैसूस हो रहा था कि बहुत सारी आत्मा है वहां पर कह दें और वह बाहर निकलने के लिए छट पटा रही है वह सब सोची रही थी तभी वहां पर जो उशा नानी थी उनकी बहु मतलब सुशीला के ब्रदर की वाइफ वहां पर आती और आकर बोलते अरे माजी आप यहां कर रहे हैं सब लोग तो बाहर हैं तो बोलते ही कुछ नहीं थोड़ा मेरा शांतियों बैठने का मन कर रहा था इसलिए मैं इधर आगी बात बताओ तुम्हें इस जगे पर कुछ अजीब सा नहीं लगता है यह सवाल सुनते ही उनकी जो बहुत इसके चेहरे का बदल जाता ह आगी पिछे देखते हैं माजी दर तो बहुत लगता है मेरी सांस और आपकी बहुर सुशीला का वेभार देखकर लेकिन क्या करूं मैं जब भी कुछ पूछती हैं वो दूनों मुझे चुप करा देती है एक और बात बताओं आपको यहां कोई अगल वगल का भी नहीं आत आप जल्दी वापस आ जाईएगा इतना बोलकर वहां से निकल जाती है उसकी बात सुनकर अतुल की नानी को भी खैल आता है कि हाँ आज मुझे यहां दो-तिन दिन हो गए हैं लेकिन कोई भी अडोस-पुडोस की औरत या कोई भ्याकरी पूछ नहीं कि भी तुमारे घर मे तक आजाते हैं बैठ EVERY माहाल होता है किसी एग में महमा solely कोन आया है क्या है क्या है-क्या नहीं If you get जानकार होते बैठ करगंटों अपस है निया है।ender जाती है और जाकर फिर उसकी जो जो फुशा-नानी थी उनसे बात करती हैं बहन जी मुझे और हम तो चाहते हैं कोई वह हमारे घर पर आए वह हमारे तरक्टी से जलते हैं और कहीं कोई आकर हमें घर में कुछ उल्टा सिदा करा गया तो हमें तो लेने के देने पड़ जाएंगे इतना कहकर अपनी बेटी को देखकर मुस्कुरा देती है इसके बाद सब लोग रात में अपना खाना खापी कर सो जाते हैं और अतुल की नानी थी वो सिर्फ वहां सोने का नाटक कर रही थी अच्छा मैं आपके बता दूँ अतुल जो था वो अपने आलोग मामा के साथ चला गया था तो उसकी नानी अकेली यहां पर रह रही थी तो वो अपनी बहू के साथ उसकी कमरे में सूती थी और वो रात को सोने का सिर्फ नाटक कर रही थी तभी उन्हें अपनी कमरे के इं लन के में जेण खुल कर खेटों के तरफ जा रही वो भी उठती है दूसरे कमरे में जाती है देखती है तो उसकी मदर भी वहाँ पर नहीं थी वो चुप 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 अपनी बहू का पीछा करती है उसे प्रोपर डिस्टेंस मैंटेंग करके छुपते शुरी है इसको दूर से सुन परनाबड़ा ही मुश्किब था हिंत इसली हिम्मत करके दबये पॉंजले की कोशिश करती है इतनी दूर कि उनकी बाते सुन सके उसुन्ती कि उनकी बहु कह रही है कि मा जी को शक हो गया है लगता है यहसे जाना पड़ेगा तो उसकी कि मेरे पास इस चीज़ का इक इलाज है, बुद्धी क्या, कल हमें काम करेंगे, तेरी सास के खाने के अंदर नीन की गोलिया मिला देंगे, वो सो जाएगी, और कल का ही मूरत है, कल रात को हम लोग पूजा कर लेंगे, ये बोलकर वो दोनों कहीं और निकल जाती है, खेत के अ आदे पौन घंटे के बाद, ये वापस उड़ती है, उठकर वो अच्छे से चेक करती है, कि उनकी बहु और उसकी मा दोनों सोय हुए हैं, और ये कंफर्म करने के बाद वापस से निकल कर पीछे चली जाती है, उस कोई के तरफ, वहाँ जैसे वो पहुंचती है, उन्हें जली जा, वो आवाज सुनके जैसे इंदर घूमती है, तभी उनका पैर के इस चीज पर टकरा कर फिसलता है, और फिसलने से अपने आपको बचाने के लिए एक टहनी को पकड़ लेती है, और जैसे ही वो समलती है, उन्हें फील होता है, कि उन्हें जिस चीज को पकड़ा जो भी चीज वहाँ पर है, उसके में थोड़ा फिल किया, तो वहाँ पर ऐसे बाल, सौफ्ट थोड़ा हाथ जो होता है, उस तरह की सौफ्टनेस उसके अंदर थी, पिल्कुल खुप अंधेरा था, और उन्हें इतनी हिम्मत नहीं घूम कर वह देख पाई कि उन्हें क्या चीज पकड़ी हुई है, इसमें आपको बताया, उनको चीजों का थोड़ा बहुत ग्यान था, उन्हें समझ ले था कि अगर वह थोड़ा बहुत भी घबराई, तो यह चीज उनके उपर हावी हो सकती, उन्हें हाथ छोड़ा, चुप चाप घूमी, और सीधा वो अंदर च उस खाने के थाली को पलट देना, मतलब मेरी खाने के थाली तू लेना और तेरी खाने के थाली मेरे को देना, लेकिन ध्यान रखना उन दोनों को पताना चाहिए, और ऐसा ही हुआ, उसकी सास ने अपनी बहु को बलाकर खाना रखने को कहा उनको, तो वो गई, उसकी सास न तोड़ी देर के बाद वो अपने कमरे में चली गई और अतुल की नानी ने एक्टिंग की अरे मेरे तो बहुत तेज सिरु दुखरा है पता नहीं आज क्या हो गया धकान बहुत दोरी मैं सोने जा रही उनक्स उन्हों जब यह कहा तो दोनों मां बेटी ने एक तो देखके अतुल की नानी जाकर अपने बिष्टर पर लेट गई और सोने का नाटक करने लेगी तोड़ी देर बाद ही जब सब सो गए उसके थोड़ी देर बाद इनकी बहु उठती है और उठकर अपने सासु मां को चेक करते कि वह सोई है पर नहीं सोई है कंफर्म करने के बाद कि कि वह सो चुकी है वो अपने कमरे के अंदर कुछ को चीज़ें ढूपना शुरू करती है वाल मारी के अंदर से कुछ कुछ चीज़ें निकाल रही थी और यहां उनकी सास को सब कुछ पताता की वह क्या कर रही है थोड़ी देर के बाद कमरा बिलकुल शान्त हो जाता है उस उसकिवार के पीछे से आग की रोशनी आ रही थी और वो उसकिवार के से जहाक कर देखती है तो जो कुछ अतुल ने बताया था विल्कुल वैसा ही यहां पर मनजर था दोनों की दोनों मा बेटी फिर से हवन के सामने बैटी थी अर्द नगन अवस्ता में उशा के पास में ए वो बड़े-बड़े सींग थे आँखे लाग थी और वो उनकी पास में खड़ावा था आज सिर्फ बच्चे की जगे पर एक वकरा बंदा हुआ था अतुल की नानी ने सारी प्लानिंग पहले दिल में कर ली थी उसने अपने बेटे आलोग को बुला लिया था रो पड़ो जाती है सबसे पहले अपने बेटे आलोग और उस परिवार के लोगों को जगाती है और वो सब मिलकर फिर बाकी गाउवालों को जगाते हैं सारे गाउवालों को बताने के बाद सभी गाउवाले मशाल लेकर सीधा इनके घर पे दावा बोलते हैं और घर में गुसकर सीधा वहीं पहुंशते हैं जहाँ पर यह सब चल रहा होता है सारे गाउवालों को एक साथ देकर उजिछ जान वरता है उस्युदा कुए में कूँछ जाता है गाउवाले इन दोनों माबेटी को उसी अवस्ता में पकड़ लेते हैं और उसके बाद सभी गाउं लोग उससा फूट पड़ता है कि ये वो दो अरते हैं जिनके वैसे गाउं के बच्चे गाईवरो और ये उनकी बलियां देती है पुरा गाउं आग बगलाता सब चाहते थे कि अभी के उनको आग लगा दी जाए लेकिन ऐसा नहीं करने दियस की नानी ने कहा कि कल पंचायत में इनका हिसाब करेंगे सबसे पहले इस कुवे को बंद करो गाउं वाले उठा उठा के पत्थर लेकर आया और पूरे कुवे को बंद किया बंद करने के बाद उनने पहले से एक महा पुजारी को बला रखा था जिन्होंने यंतर तंतर पूजा करकर उस पूरे कुवे को बांध दिया अगले दिन इनकी पंचायत बैठी और पंचायत के अंदर लोगों को सच्चा ही पता लगी वहाँने पता लगा कि जो उशा थी वो कोई तंतर साधना कर रही थी और शक्तियां अरजित करने के लिए वो गाउं के बच्यों की बलिया दिया करती थी और उसकी सहायता उसकी बेटी कर रही थी वो एक राक्षश को जीवित करना चाहा रहे थे उसको मैनिफेस्ट करना चाहा रहे थे और उसी को भूग लगाते थे और अगर अतुल नहीं जाता तो उस दिन उस पकरे की जगे पर अतुल ही होता यह सब सुनकर पूरे गाउं वाला गुसा चरम परता और वो उन दोनों को हाथों हाथ वही मारने को तेयर हो दिते हैं लेकिन तभी पता नहीं उस उशा के पास क्या शक्तिती उसने कुछ ऐसा आँख बंद की थोड़ बढ़ड़ाई और एकदम से पूरे गाउं के अंदर ध बाहे वो चुके थे हैं वो दोनों कहां गए वो जिन्दा है मर गए आज तक किसी को नहीं पता उसके बाद उन्दोन कारव में गाउं में किसी को भी पता नहीं चला और तब से लेकर अब तक वो घर आज भी खंडर पड़ा हुआ है उस घर के अंदर गदम रखने की गाउ बंद करता हूँ सामने वही मनजर वापस लगता और कई बार सपन में उसे वह राक्षिस भी दिखाई देगता दीरे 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 करके अतुल भी उस चीज से उबर गयाु लिकिन आज भी कई बार रह रहकर उसको यह चीज यादाए है तो यह थी हमारी आज की कहानी जो कितनी सच है या नहीं यह मुझे पता लेकिन जिन लोग के साथ ये experience वाजर ने मुझे से share किया है कुछ तो उनके साथ हुआ होगा तभी वो चीज़ों को share कर रहे हैं और पता नहीं क्यों लोग इतने पागल हो जाते हैं शक्तियों के पिचा से कौन सी शक्ति है जो किसी इनसान को इस हद तक किरा देती है कि वो चोटी-चोटे बच्चों तक को मार देते हैं अगर आप इस करह में कुछ जानते हैं तो मुझे कमेंट सेक्षिन में ज़रूर बताएं और हम मिलते हैं अगली कहानी में तब तक के लिए keep loving and keep listening और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले है